दोस्तो भगवान शिव के बारे में ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव त्रिलोग के आदी और अंत के देवता हैं जिनके आगे दुनिया की सभी शक्तियां असफल हो जाती हैं। देने वाले हैं इसलिए प्लीज इसे स्किप किये बिना एंट तक जरूर देखना। कारण से भगवान शिव पंच तत्वों से भी परे हैं जिस कारण से इन्हें मृत्यू का भी कोई भाय नहीं है और इनकी मृत्यू कभी नहीं हो सकती। पर अब बात करते हैं विश्नु पुराण में बताई गई भगवान शिव के जन्म से जुड़ी हुई एक और कहानी के बारे में। विश्नु पुराण में बताया गया है कि भगवान विश्नु के माथे से निकलने वाले तेज के कारण भगवान शिव की उत्पत्ती हुई थी और उनके नाभी से निकलते हुए तेज से कमल पर विराजमान ब्रह्माजी का जन्म हुआ था। मगर दूसरी और भगवान विश्नु के जन्म के बारे में शिव पुराण में बताया गया है कि एक बार की बात है जब भगवान शिव अपने घुटने मल रहे थे और उनके घुटनों से निकलने वाले मैल से भगवान श्री विश्नु जी का जन्म हुआ था। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक बार की बात है जब भगवान विश्नु और परम ब्रह्मा जी के बीच इस बात पर बहस शिड़ गई थी कि आखिर इस संसार में सबसे महान कौन है और जब भगवान विश्नु और भगवान ब्रह्मा इस बात को लेकर बहस कर तो एक जलते हुए खंबे के रूप में महादेव उनके बीच आये थे दोस्तों वो दोनों इस रहस्य को नहीं समझ पाए और तभी अचानक से एक आवाज आई जिसने कहा कि जो भी इस खंबे का छोर ढून लेगा वही सबसे महान कहलाएगा ऐसा सुनते ही ब्रह्मा जी न खंबे का छोर नहीं मिला और दोनों हार मान कर वापस आ गए जिसके बाद भगवान शिव अपने असली रूप में आये और फिर भगवान विश्नु और ब्रह्मा जी ने ये मान लिया कि महादेव ही सबसे महान और शक्ती शाली है इनसे बड़ी शक्ती इस दुन्या में को इस बात को दर्शाता है कि ना ही भगवान शिव जन में थे और ना ही उनका कोई अंत है और एक कारण तो यही है कि भगवान शिव को स्वयंभू कहा जाता है यानि भगवान शिव का अंत है ही नहीं वे अमर हैं अब हम बात करते हैं भगवान शिव से जुड़े एक ऐसे विशे के बारे में जो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है की क्या भगवान ब्रह्मा, भगवान शिव के पिता है? जी हाँ, इनकी ये कहाणी लोगों के बीच काफी प्रसिद्ध है. तो आपको बता दें कि आखिर किस प्रकार भगवान शिव ने ब्रम्हा पुत्र के रूप में जनम लिया था। इसके पीछे विश्णु पुराण की एक पौराणिक कथा है जिसके अनुसार जब धर्ती, आकाश, पाताल या कहें पूरा युनिवर्स, जलमग्न यानि पानी में डूबा हुआ था तब भगवान विश्णु के अलावा कोई भी देव या प्राणी इस संसार में नहीं जब केवल विश्णु ही जल सतह पर अपने शेश नाग पर लेटे हुए नजरा रहे थे, जिसके बाद उनकी नाभी से कमल की डंडी पर ब्रम्हा जी प्रकट हुए और जब भगवान ब्रम्हा और भगवान विश्णु इस युनिवर्स से संबंधित बाते कर रहे थे, त ब्रम्हा जी को भगवान शिव की याद दिलाई, जिसके बाद भगवान ब्रम्हा को अपनी गलती का एहसास हुआ, और शिव से क्षमा मांगते हुए उन्होंने उनसे अपने पुत्र रूप में पैदा होने का आशिरवाद मांगा, जिस कारण से भगवान शिव ने ब्रम्हा जिसके लिए भगवान ब्रम्हा ने तपस्या की, और बालक के रूप में भगवान शिव उनकी गोद में रोते हुए प्रकट हुए, आपको बता दें कि ये भगवान शिव का एक मात्रबाल रूप है, जब ब्रम्हा ने उनके रोने का कारण पूछा, तो उन्हो ने बताया कि उनका कोई नाम नहीं है, तब भगवान ब्रम्हा ने भगवान शिव का नाम रूद्र रख दिया, जिसका मतलब होता है रोने वाला, पर इसके बावजूद भी भगवान शिव चुप नहीं हुए, इसलिए ब्रम्हा ने उन्हें दूसरा नाम दिया, पर भाव, उग्र, भीम, पशुपती, इशान और महादेव जैसे नाम थे, और शिव पुरान के अनुसार, उनके ये नाम पृत्वी पर लिखे गए थे, इसके बाद बात आती है श्रीमत देवी महापुरान की, तो श्रीमत देवी महापुरान में भगवान शिव की माता और पिता के बारे में बताया गया है। श्रीमत देवी महापुराण के अनुसार देखा जाए। तो एक बार जब भगवान नारजी ने अपने पिता भगवान ब्रह्माजी से पूछा किस रिष्टी का निर्माण किस ने किया है। साथ ही भगवान विश्णू, भगवान शिव और आपके माता पिता कौन है। तब भगवान ब्रह्मा जी ने नारजी को त्रिदेवों के जन्म के बारे में बताया। जो बताया वो वाकई चौका देने वाली बात थी। दरसल उन्होंने कहा कि देवी दुरगा और शिव स्वरूप ब्रह्मा के योग से ब्रह्मा विश्नु और महेश का जन्म हुआ था। यानि प्रकृती का रूप लिए मा दुरगा ही हम तीनों की माता है और ब्रह्मा यानि काल सदाशिव हमारे पिता है। इसके साथ ही श्रीम जिसके जवाब में भगवान विश्णु जी ने कहा कि मैं आपका पिता हूँ क्योंकि आप मेरी नाभी से निकले हुए कमल से पैदा हुए हैं और धीरे धीरे कर ये बहस बढ़ती गई दोस्तों इसके बाद इन दोनों का जगडा सुनकर सदाश्य वहाँ पहुँचे और उन्होंने कहा कि पुत्रों मैंने ही तुमको इस संसार को बनाने और इसे संभालने के केवल दो काम दिये हैं इसी प्रकार मैंने शंकर और रूद्र को संहार और तिरोगती के कार्य दिये है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि मेरे पांच मुख हैं एक मुख से अकार, दूसरे मुख से उकार, तीसरे मुख से मुकार, चौथे मुख से बिंदू और पांचवे मुख से नाद यानि की शब्द प्रकट हुए हैं। इस दुनिया में कुछ भी नहीं है। और दोनों ने भगवान शिव को प्रणाम किया और चले गए। परा की शुरुवात की थी। लेकिन अगर सवाल आता है कि आखिर भगवान शिव किसके गुरु थे। तो आपको जरूर जान लेना चाहिए कि हिंदू धर्म के ग्रंथ कहते हैं कि ब्रम्भा जी और शिव जी इस संसार के सबसे पहले गुरु हैं। जिन्होंने गुरु श परा की शिश्यों के गुरु थे और वे जिन्हों के गुरु थे उन्हें आज के समय में सब्त रिश्यों का दर्जा दिया गया है। तो दोस्तों ये थे भगवान शिव के जनम से जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स जो आपको कैसे लगे हमें कमेंट करके जरूर साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद।